आज हम लोग कबीरदास जी की रचना साखी का अध्ययन करेंगे। हिंदी के संत कवियों में कबीरदास का सर्वोच्च स्थान है। वे पढ़े लिखे नहीं थे, परंतु उनका व्यक्तित्व बहुत अधिक प्रभावशाली था। इन्होंने हिंदू मुस्लिम की एकता का नारा बुलंद किया था। समाज में व्याप्त रूढ़ियों तथा धार्मिक कुरीतियों के विरुद्ध आवाज़ उठाई थी। अब हम लोग साखी के दोहों को पढ़ते हैं। सबसे पहला दोहा, गुरु गोविंद दोऊ खड़े, काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपनो, जिन गोविंद दियो बताए। गोविंद मतलब भगवान। तो कवि कहते हैं कि गुरु और भगवान दोनों मेरे सामने खड़े हैं, मैं पहले किसके चरण स्पर्श करूं? तो मुझे पहले गुरु के चरणों में श्रद्धा, प्रेम और भक्ति से स्वयं को न्योछावर कर देना चाहिए, क्योंकि गुरु ने ही मुझे ईश्वर तक पहुंचने का मार्ग बताया है। दोहे का भाव यह है कि गुरु हमारे अज्ञान को मिटाकर ज्ञान का प्रकाश देते हैं, जिससे हम भगवान तक पहुंच सकते हैं। अतः शिष्य के लिए गुरु का महत्व गोविंद यानी ईश्वर से भी अधिक है। अब दूसरा नंबर, जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नहीं। प्रेम गली अति सांकरी, तामे दो न समाए। मैं मतलब अहंकार, हरि मतलब भगवान। तो कबीरदास जी कहते हैं कि जहाँ घमंड होता है, अहंकार होता है, वहाँ भगवान का वास नहीं होता है। जहाँ भगवान विराजते हैं वहाँ अहम नहीं हो सकता, क्योंकि प्रेम की गली अत्यधिक तंग यानी पतली है, उसमें अहंकार और ईश्वर एक साथ नहीं रह सकते। अहंकार मनुष्य के लिए अभिशाप है। अहंकारी व्यक्ति कभी भगवान को नहीं पा सकता। भगवान का अर्थ है प्रेम, और जहाँ सच्चा प्यार होगा वहाँ अहंकार नहीं हो सकता। प्रेम की गली में या तो भगवान रहेंगे या फिर अहंकार। अहंकारी व्यक्ति कभी भगवान के प्रेम को समझ ही नहीं सकता है। अब तीसरा नंबर, कंकर पाथर जोड़ के मस्जिद लई बनाए, ता चढ़ी मुल्ला बांग दे, क्या बहरा हुआ खुदाए। कबीरदास जी ने हिंदू तथा मुसलमानों की धार्मिक रूढ़ियों पर गहरी चोट की है।
इस दोहे में कवि मुसलमानों की आराधना पद्धति पर करारा व्यंग करते हुए कहते हैं कि कंकर पत्थर एकत्र करके एक मस्जिद का निर्माण किया गया, उसके ऊपर चढ़कर मुल्ला बांग देता है, अर्थात अजान की आवाज़ देता है। तो कबीरदास जी कहते हैं कि क्या खुदा बहरा हो गया है जो मस्जिद के ऊपर चढ़कर चिल्ला चिल्ला कर खुदा को याद किया जाता है। कबीर बाह्य आडंबरों के एकदम विरोधी थे। अब चार नंबर, पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़, ताते ये चाकी भली पीस खाए संसार। पाहन मतलब पत्थर। कबीरदास जी ने हिंदुओं की मूर्ति पूजा पर भी करारा प्रहार किया है। कवि कहते हैं कि यदि पत्थर को पूजने से भगवान की प्राप्ति होती तो कभी पत्थर ही नहीं अपितु पत्थर के बने पूरे के पूरे पहाड़ की ही पूजा करते। अरे उस मूर्ति से तो यह चक्की ही अच्छी है, क्योंकि इसके द्वारा पीसे गए अनाज से लोगों का पेट भरता है। तो कबीर दास जी की दृष्टि में भगवान पत्थर की मूर्ति में नहीं होते, वह तो सबके हृदय में वास करते हैं। अब अंतिम दोहे, सात समंद की मसीह करौं लेखनी सब वनराय, सब धरती कागद करौं हरिगुण लिखा न जाए। कवि कहते हैं कि भगवान के गुण अनंत हैं। समंद मतलब समुद्र, लेखनी मतलब कलम, जिनको भगवान के गुण अनंत हैं, जिनको संपूर्ण रूप से लिखा नहीं जाता, नहीं जा सकता। यदि सातों समुद्रों के पानी की स्याही बनाई जाए, जंगलों के पेड़ों की कलमें बनाई जाए तथा पूरी धरती को कागज़ बना दिया जाए, तब भी ईश्वर के सभी गुणों का वर्णन करने के लिए पर्याप्त नहीं होंगे। यानी कहने का भाव यह है कि भगवान के गुण अनंत हैं, जिसे हम शब्दों में व्यक्त नहीं कर सकते हैं। धन्यवाद।